तो लडाई भीशड है लेकिन ये लडाई जो भीशड है इसको दरसल उत्ताप्रदेश में स्वक्त राजनीती कर रहे हैं नेता बड़ा हलका बता रहे हैं वो कह रहे हैं कि पहले दो चरण में सेंचुरी मारती है और अगले के दो चरण में एक और सेंचुरी लगेगी और सीधा मैजोरिटी इनके हाथ है तो इसको लेकर जंता दरसल तमाम बाते कर ली है जंता कह रही है कि अगर चार चरणों के अंदर यी बात बन जाएगी तो अकले के तीन चरण में क्या होगा तीन चरण में क्या रामलीला होगी क्या होगा उसमें ये भी जान्ना महतपूर है लेकिन साथ ही साथ चुनावी माहौल में जिस तरीके की भाषणवाजी जिस तरीके की अलग-अलग तरीके की प्रतिक्रियाएं निकल कर सामने आ रही हैं वो बड़ी दिल्चस्प हैं तस्वीरें आ रही हैं वो बड़ी दिल्चस्प हैं वीडियो वाइरल हो रही हैं बड़ इसमें हम बात करेंगे कि किस तरीके से उत्यपरदेश चुनाओ जैसे जैसे बढ़ रहा है वैसे वैसे तरह तरह की तस्वीरे बहुत कुछ पैदा कर रही है बड़े सवाल पैदा कर रही है लेकिन एक तरफ समाजवादी पार्टी है जो कह रही है कि पहले के जो दो चरण आखड़ा जो है उसको करिश्माई आखड़े को छूते हुए आगे निकल जाएगे वहीं दूसरी तरह भाजपा भी है भाजपा कह रही है कि पहले के दो चरण में लगभग लगभग 100 सीटे हमने पाली है और अगले के दो चरणों में हम फिर 100 सीटे पाले हैं और हम भी मैज को हराना क्या उनका 2024 पर है निशाना इसको समझना भी एहम हो चाता है लेकिन अब कुछ घटनाएं हैं जिनके आसपास इस बहस को केंद्रित रखेंगे जिसके आसपास इस बहस को करेंगे तो सबसे पहली घटना वो है कि करहल में नेता जी खुद उत्रे पुत्र महों में प्रचार करने तो आप नेता जी जब उत्रे प्रचार करने अखिलेश यादव के लिए करहल सीट पर तो ऐसे में उसकी चर्चा होना स्वावविक सी बात है कि होती लेकिन उस रत के अंदर जब नेता जी बैठे थे और नेता जी के पुत्रपूर मुख्यमंत्री लो थी इसको लेकर लोगों ने सवाल खड़े करती है और अब बीजेपी ने भी सवाल साथ दिया है योगया अधनाज जी ने कहा है कि भाई बड़ा दुख हुआ देखकर शिपाल जी की तो हालत बिलकुल बत्तर कर दिया है बड़ा दुख हो रहा देखकर हलाकि शिपाल मांगी थी 45 पर बात होती रही मैंने का चलो ठीक 35 दे दो लेकिन जब देने की बात आई तो सिर्फ एक सीट दी एक सीट ये चर्चा के बिंदूओं में से एक बिंदू है जिस पर आज बात करें के दूसरा बिंदू है वो है सरिता बधौरिया जी लेकर आई है इटावा से इटावा से प्रत्याशी सरिता बधौरिया जी उन्होंने कहा कि भहिया जनता तुमने हमारा नमक खा लिया हमारा राशन खा लिया हमारा गल्ला खा लिया हमारा सब कुछ खा लिया और जब नमस्ते करते हैं तो सुईकार नहीं करते हो ये दूसरा बिंदू है अब आते हैं संबूधित करते हुआ ए पुलिस ए पुलिस ऐसे और फिर बोला ये बड़े बत्तिमीज लोग हो तो इसको भी मुद्दा बना लिया गया है कि भाई पुलिस का अफमान पूर मुख्यमंत्री इस तरह करेंगे क्या है तो इस तरीके से अफमान किया जाएगा क्या इसके अलावा एक और वीडियो है जो मैंने कुछ समय पहले देखा कानपूर का एक वीडियो था तो सुंदर कांड को लेकर एक समाजवादी पार्टी के नेता हैं संभावित प्रत्याशी भी है शायद वो बड़ी अशलील बात क भारत की आत्मा को इस तरह चोट पहुंचा रहे हैं जिसका कोई सांग की सानी नहीं कोई उसका तो इनी सब बिंदूओं को लेकर चर्चा करेंगे चुरावी चर्चा है हमारे साथ हमारे महमान जुड़ेंगे आपका इनसे परिश्या करवाते हैं सबसे पहले संजेत याग क्योंकि सत्ता धारी पार्टी है अगर बीजेपी से सवाल नहीं पूछेंगे तो दूसरा कान तुरंत हमारे समाजवादी पार्टी के जो नेता जीन पकड़ लेंगे कि उनसे पहला सवाल क्यों नहीं करते भाई वो सत्ता में क्यों नहीं पूछ रहा हो लेकिन आज बताने का कष्ट करिए कि बीजेपी जो है अभी मैं संजेत यागी साब से पूछ दूँगा अगर कि भाईया संजेत यागी साब पहले दो चरणों में क्या हुआ तो मुझे पता है ये क्या कहेंगे ये कहेंगे कि लगबग लगबग सो हो गया और अगले दो चरण का पूछ दूँगा तो भविश्यवानी भी कर देंगे कि अगले दो चरण में भी सो है और यही बात अगर मैं संजीब चौधरी साब से कहेंगा तो वो तो अपने सामने रखी टेबल या कुरसी सब थोड़ थाण के कहेंगे कि भईया सो हो गया और अगले दो में भी सो हो गया और फिर मैं अगर पूछ दूँगा उसके बाद जो तीन है उसमें तो बोले उसमें कुछ नहीं उसमें बैंड वाजे की तैयारी टेंट का खरचा मिठ प्रेंका गांधी जी ने अच्छा माइलेज पकड़ा मैं तो शुरुआत से कह रहा हूं प्रेंका गांधी प्रेंका गांधी जी ने अच्छा माइलेज पकड़ा अच्छा जोज पकड़ा अच्छा मुद्दा पकड़ा उसको सही से कैप्चर भी किया और पिंक स्कूटी ने तो उस पर चारचांद लगा दिये लेकिन उन्होंने जो ताली बजा दी वहां पंजाब में वो ताली बड़ा संकट कर गई अब आप मुझको ये बता दीजिए कि अगर ये सौ की बात कर रहे हैं दो चड़नों में ये सौ की बात कर रहे हैं दो चड़नों में आपका भी तो कुछ होगा आपका क्या है कितनी उम्मीद है सबसे पहले नमशकार आपको भी और जो पैनलिस्ट है उन सब को बहुत बहुत नमशकार सब देखिया कॉंग्रेस पार्टी जो चुनाव लड़ रही है वो तंकल के साथ चुनाव लड़ रही है चार सो तीन विधान सब आपके की पार्टी को भी खड़ा करना है का से कोड़े मुद्दे हैं वो कॉंग्रेस पार्टी जीवी तरक रही है एक सरफ धरम और जाती पर चुनाव लड़ा जा रहा है तो कॉंग्रेस पार्टी जो पब्लीक के मुद्दे हैं जैते किसानों का मुद्दार रोजगार का मुद्दा महिला सुरक्षा का मुद्दा है विक तो जो जिस तरह से घटना है वी उत्ते प्रदेश में सोनभध की घटना हुई आदिवाश्य पर गोली चला है उनकी जमीन कब जाने के लिए एक तरफ शोषक समाज है जो शोषक करता रहा है आपको टोकते हुए लेकिन दले चोशित वंचित विरोजगार पेड़ित लगूत द्योग महिला विरोजगार सब के साथ सब खड़े अभी आप मुझसे पूछ लेंगे तो मैं भी कह दूँगा मैं खड़ा हूँ जबकि मैं इसी किसी महले से आता हूँगा लेकिन मैं आपसे यह पूछ रहा हूँ अगर ये ताल ठोड़ ठोड़ कर और संजीब चौदरी साब तो कुरसी पीछे जो सीसा विसा सब पोड़ के अगर कह देंगे कि हम भाया सौ कर चुके हैं पार और सौ और कर लेंगे आप कित अगर आप बोल देंगे अगर आप बोल देंगे की 113 नहीं तो 112 हम लेकर आ रहे हैं नहीं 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 इस तरह से नहीं मैं आपको उधारन के तोर बताता हूं कि जैसे हमने पहले चरण में एक सर्वे कराया मोटा मोटा बहुत सारे सर्वे अलग अलग तो उसमें यह निसकर्स निकला कि लगबग 14-16 सीटे ऐसी रही जहां तिर चलती है नहीं बिलकुल है अभी मन्यू साहब लेकिन कभी-कभी बुरा नहीं लगता की कॉंग्रेस जैसे इतनी बड़ी पार्टी जिसने इस देश पर इतने साल इतने सालों साल दशकों सब्सक्राइब उत्रप्रदेश में वीशासन किया अलाकि 89 के बाद नहीं लेकिन फ नहीं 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 वह मेरी बात कंपलीट हो जाए तो ज्यादा अच्छा आपको भी लगेगा अच्छा तरहसल क्या 32 साल से कॉंग्रेस पार्टी बिना गटबंधन के नहीं लड़ी का अनुभव यह रहा कि कटबंधन कोंग्रेस पार्टी को मुफीद दी रहा है हमें लाब दायग नहीं रहा हम उस संकल के साथ लड़े भाच्प भी नहीं लड़ पारी है उस संकल के साथ कि हम अकेले लड़ रहे हैं एक तो नई लीडर्शिप हम बना रहे हैं दूसरा की समीकरण के इसाफ से कई सीटे ऐसी बन रही है कि जहां नेक्टुन है कॉंग्रेस क सब्सक्राइब और हमारा परफोर्मेंस भी बहतर होता जा रहा है ठीक है जहां तक सरकार बनाने की बात है अब की बाद सब्सक्राइब जरूर को अंग्रेस के हाथ पर रहने वाली है मतलब ताला किसी और का है चलिए संजे त्यागी साहब है समान विचार धारा वाले दलो संजे त्यागी साहब सबसे पहले तो सबसे पहले तो संजे त्यागी साहब में यह जाना चाहूंगा कि साथ चरणों का मत्दान साथ चरणों में चुनाओ होना है लेकिन पहले ही चरण से दूसरा चरण कंप्लीट हुआ नहीं और तीसा चरण परसों है इतनी कौन सी उत्साहिता है इतना उत्साहित हैं आप लोग कि चुनाओ ऐसा लग रहा है कि चौथा चरण हुआ नहीं आ इतनी जादा उत्ताहित हैं तो ऐसे में जो आपके विपक्षी दल हैं वह यह कह रहे हैं और समाजवादी पार्टी यह कह रही है संजे साब कि आप पहले दो चरण में पिछड गए हैं इसलिए अब ताकज जोक रहे हैं पूरी और करहल अरहल में जो जिस तरीके साफ तावर कर रहे हैं तो इसका यह है कि आप लोगों को डर सता रहा है कि पहले दो चरण में पिछड गए हैं उसको कैसे संभाले संजे साथ समझने का विशे यह है बाई साहब कि पूरी प्रदेश की जनता जो यह कह रहे हैं हमारे पेले तुम्हारे जो प्रवक्ता है इनके सवालों का जवाब दे दूँ देखे ऐसा को तो वैसे ही देस और प्रदेश की जनता सीरियस नहीं लेती तो वारते जनता पार्टी को या हमें आपको भी कॉंग्रेस पार्टी को सिरियस लेने की आवश्यक्ता नहीं है क्योंकि इन्हों ने जो उसासन देश और प्रदेश में दिया और पंजाब में जो कुछ हो रहा है वो आप सब देखी रहे हैं जिनका पूरा परिवार बेल पर हो और 2014 में और 2019 में जो देश की जनता ने और प्रदेश की जनता ने इन्हें जबाब दिया है यकीनन मेरी बात लिख करके रख लीजिएगा कि कॉंग्रिश का उत्तर प्रदेश के अंदर खाता भी नहीं खुलने जा रहा है यह तो बात रही कॉंग्रिश की अब हम चुकि भारतिय जनता पार्टी ने सुसासन युक्त और भरष्टाचार मुक्त सासन उत्तर प्रदेश की जनता को देने का काम किया है हमें जो आप सवाल कर रहे हैं कि ऐसा क्या है विश्वात हमें अपने किये गई पांस सालों में विकास कारे और सुसासन पर यकीन है और प्रदेश की जनता पर पूरा यकीन है कि प्रदेश की जनता जागरूख है और भारतिय जनता पार्टी के साथ कंदे से कंदा मिलाकर खड़ी हुई है चाहे वो कोई समुदाय हो कोई जाती हूँ लेकिन जवाब भारतिय साथ सुशाशा की बात करते हैं दस मार्च दूर नहीं है दस मार्च आ लिया दस मार्च में साथ हो सकता है आप और हम और सभी पैनलिस्ट भाई फिर बैठेंगे दस मार्च का इंतजार करें और हमारे जो प्रवक्ता बैठे हैं संजीव भाई मैं इनसे कहना चाहूंगा इनके पास कहने के लिए कोई मुद्दा तो है नहीं इनके चार फैवरेट सब्द हैं जूट, खदेडा, बेरोजगारी देखे ऐसा है अब इन सब्दों के अलावा भ जागरुख है मने सिवपाल यादव जीने मुलायम सिंग यादव जी के साथ खड़े होकर कंदे से कंदा मिलाकर समझवादी पार्टी को खड़ा करने का काम किया था, सिवपाल यादव जी के साथ बताइए मंच पर उन्हें बैठने के लिए कुर्शी नहीं दी गई, इनक सीट है, चाचा लेते हो तो ले लो, आप देखिए, परदेश की जनता ये सब देख रही है, जो अपने पिता का नहीं हुआ, अपने चाचा का नहीं हुआ, अपने 2014 में जिन से पार्टनर्शिप की गड़बंदन किया, 2019 में किया, उनका नहीं हुआ, तो व्यक्ति परदेश की जनता का क्या होगा, भरोसा रखें, धेरी रखें, मेरे केवल इतना केना है, कि बार्टे जनता पार्टी ने जो पांच मर्सों में सुसासन दिया, परदेश की ऑठेश की जनता को बार्टे जनता पार्टी को पूण भरोसा है, दस तारिक को आने वाले रिजल्ट इस बात को साबित करेंगे, ठीक है, दस तारिक को रिजल्ट साबित करेंगे, सीडह में आऊँगा, संजीब चौदरी साभ के पास, लेकिन संजा साभ ये बताईए, समाजवादी पार्टी के वह यही है जूट वगेरा बरस्टाचारी यह सब आप बात बताईए जब आप सोशासन शब्द बोलते हैं तो आप को काउंटर करने के लिए दो ही शब्द काफी है एक लखीम पुर खिरिकान और एक हाथरसकान तो जनता भी इन दो शब्दों को पूछती है कि एक दलित बेटी को उसके शब को रात में जला दिया आपकी पुलिस ने किसानों को गाड़ी से रौंध दिया आपके लोगों ने तो ये कौन सा सुशासन है, कौन सी सुरक्षा है, कौन सा भैमुख समाज है नहीं, मैं केवल आपसे इतना कहना चाहूंगा, देड़ वर्सों तक चले तथा कतित किसान अंदोलन में बॉर्डर पर जो जलितीवाट को भी बिलित सा खाथ पाउंगाट के आप उसको तो प्रदान मंत्री ने खुदी क्रिशी कानूनों को वापस दिया और वापस लेते वक्ते कहा, कि मैं किसानों को समझा नहीं से का, इसलिए माफी भी मांगता हूं, चलिए ठीक है, संजे साम मिल गया मुझे आपका बर्जर, आप सीधे संजीव चौदरी साब क दलत बात, आज़र यश्वी पुतामारी जी ने खा कि कुछ किसानों को मैं समझा नहीं पाया, कुछ किसानों को, और वो कुछ किसान तथा किसान कौन थे, उनका सत सामने आ गया, उन किसानों की वोट नहीं चाहिए आपको, आप तो खेर निकल गया, चलिए, संजीव चौ कि पूछते पूछते ठक जाओं, सबसे पहले तो आप मुझे ये बता दिए, संजीव चौधरी साब, आपको मेरी आवाज मिल रहे हैं ना साब, जी, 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 बोले, संजीव चौधरी साब ये बताइए, कि अगर मैं आप से कहूं, या आप मुझसे कहें, मान लिज कैसा है, कि कैसी भाषा है, कैसी शैली है, कैसा सम्मान है, और पूर मुख्यमंत्री इस तरीके की भाषा का अगर प्रियोग करता है पुलिस के साथ, तो लोग कह रहे हैं कि वो पुलिस को क्या समझते हैं, पुलिस कर्मियों को क्या समझते हैं, अपना गुलाम समझते हैं, क पर प्यांगा जो आपने सवाल कि पर यह संजय भाई जो बोल रहे हैं जो इन्हों ने जूट बोला अज इतरा भी अधितक तरफ तो संजय भाई कि वोट लेने की बात करने हैं कि हम सारे जीत रहें और दूसरी तरफ किसानों को यह आज भी गलत सब्सक्राइब कर रहे हैं कि वह किसान थे ही नहीं हुआ जैसा इनके नेताओं उन्हें कहा है एक मेंट रुकेगा यह जरा दिख्वाएं के जरा सभी के आवाज में एकों कु तो एक तरफ यहू हुआ ले अगर वो कानून खलत है तो इंके प्रदान मंतिरी जी नहीं भाप हमांग है उनी किसानों से कितर मात लिवाड घुते रेंपरे उनी किसानों फेंख mister Hoodak साउंड जो है वह वापस आ रहा है पीप इठा दीजिए एसी रख लिगा सिंपल संजेद आखी साब अब एपी अटा लीजिए अपना इयरफोन अटा लीजिए लगा रहा रहा है ठीक है तैन्ज ने के लिए बड़ा जुर्बाग है हमारे देश का महारे प्रिदेश का शिट तरीके की बहां से आज और का मोट पर चुकी है तो आज 2 पेरी ने शचेंज्च कर लिए पासे पार्टर पार्टि वालों ने लेकिन वह भी किस्ण साब Prof. जहां तीसरा चलन होगा महां भी किसान है चोता चलन होगा महां भी किसान है और पांचवा चलन होगा छेटा चलन होगा सात्वा चलन होगा महां भी किसान है जान रखना आप वो साथ सो हंत्याओं के दोसियों आप जो सहीद हुआ हमारे किसान उनके दोसिये बादे जलता पा आप दिखा चाहे कि आहिए आप को चब कुछ पता है ऐसा नहीं है आपको नहीं पता और तीसरी बात यहां तक अभी बात यह हमारे संजीब भाई बैटे हुए है चैनल पर भाई है हमारे बड़े वैसे तो यह इन्होंने सिवपालदी की चिंता आप चोड़ दीजिए आप चिंता कीजिए तो इस मर्ती रादी की कीजिए जिनको संजीब चौदरी साब मुझे यह बता दीजिए कि ए पुलिस ए फुलिस बत्तिमीज लोग यह किस तरीके की भाषा का प्रयोग है पूर मुख्यमंत्री के दौरा पुलिस के लिए देखें आप ने एक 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 वीडियो का बोलने आप दूसरी वीडियो को भी दिखाईए ने उसी एक वीडियो का बता दीजिए यह बाषा ठीक है इसी भाषा का प्रयोग किया जाएगा अगर मुख्यमंत्री बहें तो उसी भाषा का प्रयोग करेंगे पुलिस के साथ अब रही बासा की सवाल आप इनकी बासा का बताई इनकी शर्ट पूरी काली है इंकी शर्ट पूरी मंद्री खोड़िए ना फिक है नहीं ठीक है है नामेंजवाब देगे कि अगर हम बोट नहीं दो गई तो बहुत बुरा हो जाएगा गिरे मंतरी जी ने क्या कहा कि अगर भाते जनता पार्यटी को जोट नहीं मिलेगी तो बहुत कलत हो तो लोग ऐसा कह रहे है पहली वीडियो के लिए मुझे इतना बता दीजे कि भाषा ठीक है या नहीं ठीक है भाषा ठीक है या नहीं ठीक है ठीक है कि देखे आप यह बताईए कि अगर जो पुलिस वाले करने ते वह ठीक करने ते क्या अखिलेश आदव भाषा ठीक है और पुलिस को इजाद थी आगर के अंदर भाषा ठीक नहीं है चलिए ठीक आगे बढ़ते आप नहीं जवाब देंगे ठीक है ठीक है आप करता हुआ बढ़िया सा तेल गरम करके चास्नी वास्नी करके उसमें जली तुरंट पकाने लगते हैं आप प्रत्याशी सुन्दर कांड को लेकर उनका मैंने अभी वीडियो देखा कारेकरम शुरू करने से पहले थोड़ी दर पहले सुन्दर कांड को लेकर इतनी अश्लील टिप पढ़िए कि ऐसे व्यक्ति को राजनीती में नहीं है ऐसे व्यक्ति को या तो गटर में या फिर जेल में होना चाहिए मतलब भारत के अंदर तुम्हें रहना है भारत की जो जेग्राफिकल लेंड है उसके अंदर रहना है और भारत की आत्मा को इस तरह चोट पहुं तो इनके लिए सारवजनीक रूप से माफी मांगे या फिर यह मुझे बता दीजिए एक तो जनता बहुत शहिषोड़ा पहुत टॉलरेंट है अगर सारवजनीक रूप से इनका सम्मान कर दिया जाता तो कैसा रहता फिन्नेता जी के साथ अब आप बताईए कि आपके नेत मेरे संग्यान में अगर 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 मेर एक ठीक है मैं कवाовा फ्रेम को यह ची zor तो श्राइम को पास करवाइड़ गाइंट लीजए जड़ा संझीर चॉद्री शळी .... चौदरी साब ये वीडियो है, इसको पास करिए गजरा, ये वीडियो है, इस वीडियो को आप देखे, खीक है? चले, तो ये है वीडियो, और ये है आपके नेता जी, संजीव चौदरी साथ, अब आपके संग्यान में डाल दिया है, अब आप बताईए, अब आप बताईए, इस वीडियो आप पोटो में दिखा रहे हैं, और जो आपने देखा होगा, आप ही बता दीजिए ना क्या है इ आप बता दीजिए क्या है, आप बता दीजिए, हम उसे ही मान लेंगे, ठीक है, आपके जो प्रत्याशी है या नेता है आपकी पार्टी, कानपुर का ये वीडियो है, ठीक है, संजीव साब इसको बता पाएंगे शायद अच्छे से, ये कह रहे हैं कि सुन्दर कांड मेरी इसको बताएंगे शादी की सालगिरा थी, मैंने सुन्दर कांड करवाया, और इतनी ज़्यादा स्टीलता है कि मैं पूरी बात नहीं बता सकता, लेकिन उपरी उपरी बता देता हूँ, इन्हों ने कहा कि मेरी बीवी सुन्दर है, और मैं रोज कांड करता हूँ, ठीक है, और फिर इन्होंने कहा कि मैं तो घर-घर जाता हूँ, और सबकी बीवीया मुझे पता है सुन्दर है, और फिर इन्होंने कहा कि मेरी बीवी भी घर-गर जाती है, मेरी बीवी भी सुन्दर है, लेकिन देखना मत वैसे, और फिर इन्होंने अंत में कहा कि भाया यही है सुन मावी मैदान में हैं अब बताइए अगर इनका सारवजनिक सम्मान हो जाता तो इन नेता जी की बाइट लेने हम कौन से अस्पताल जाते अब स्वास्त सुविधाएं देखें पहले किस तरीके की मिल रही है आपके नेताओं की इस तरीके की घटिया हरकते और उसके बाद जो संजीब चोदरी साब आप यहां पर जाहुगा नहीं संजीब चोदरी साब आप नी बूलेंगे संजीब चोदरी साब तोड़ी सी नेतिक्ता कभी तो मैं आपसा उम्मीद कर सकता हूँ कभी चौवेस घंटे राज्टी करने का अविशक्था आपका नेता आप अगर हिंद कोई भी धर्म की बात हो कोई भी धर्म की बात हो हिंदू हो मुसल्मानों कोई भी धर्म की बात हो हर किसी को अपने धर्म पर गर्व होना चाहिए ठीक है मैं हिंदू हूँ I am proud proud हिंदू लेकिन अगर इस तरीके की बात है आपका नेता करेगा इतनी घटिया इतनी गिरी हुई मानसिक्ता इस व्यक्ति को जेल में होना चाहिए और अभी मैं संजय त्यागी साब से भी कहूंगा कि यह व्यक्ति बाहर कैसे है इतनी घटिया मानसिक्ता वाला व्यक्ति बाहर कैसे घूम रहे और आपकी पार्टी का नेता है मुझे नाम नहीं पता है यह संजय त्यागी मैं प्रेडूसर से कंगा आपने विवेक जहां पने दिशा नाम पता करिएगा यह जो कानपूर के समाजवादी पार्टी हुआ है कि नहीं हुआ है या पूरी तरीके से आप राजनीती का चोला ओड़ चुके हैं रहा है कि नहीं आ रहा है यह सिर्फ राजनीती की प्लास्टिक चडा रखी आपने हमारे लाल होने से तो ना तो इन यह बारते जंता सब्सक्राइब बाते कर रहा है आप इसको लेकर क्या कह रहे हैं सिर्फ इस वक्ति को लेकर इसका वीडियो में अब यह वीडियो आगे भी जायेगा पता है कानपूर की कानपूर की कानपूर की में पढ़ाइगा कानपूर की आरे नगर से कानपूर की आरेनगर सीट से विधायक है नाम है यह जो आपका विधायख है कानपूर की आरेनगर सीट से नाम है मिताप बाचपही आइनका ओढ़िए संझीफ चोधरि साब का ओढ़िए और पूरे अरको देखेगा एक दर्शक देखेगा संजीब चौदरी से मैं दर्शक को एक सवाल कर रहा हूं कि आपका कानपूर की आरे नगर सीट का विधायक है अमिताब बाजपेई वो कह रहा है कि सुन्दर कांड मैंने इसके करवाया क्योंकि मेरी बीबी सुन्दर है और मैं कांड करता और जोकी एक बार फिर प्रत्याशी है ये बात खुले मंच से कही गई है सारवजनिक मंच से कही गई है इसका वीडियो भी है संजीब चौदरी साहब इनको वीडियो दिखाया भी गया है अब मैं सिर्फ आप से इतना पूछ रहा हूं संजीब चौदरी साहब ये आपका इस तरीके की अगर बाते कर रहा है आप इसको लेकर क्या कहा रहे लाए ? लेकिन एक बात बताईए यह जो घटिया मान सिक्ता कि इस व्यक्ति ने बात की है आपकी पार्टी से हैं नाम भी बता दिया आपको अमिताब बाजपई नाम है इनकी स्टिपड़ी पर आप क्या कहेंगे करी के कोंगरण है नाम बता डिया इसन जरूर लेंगे ऐसा नहीं अगर हां तक माम है और आपको अधररा पहुंचेगा और य है अगर वहां तक पुछेंगा अखिले श्यादव in कमांड अगर वहां तक मामला मैं कह रहा हूं कि आप क्या कह रहे हैं एक व्यक्ति के तौर पर आप यह बताईए ओब का स्टेंड बताए है ऐसे व्यक्ति को तुकर ना चाहिए है व्यक्ति लॉया आपके सहीम को आपकी शालीलता को और आपकी डिफैंसिव सोच को आप इतने बढ़िया नेता हैं सवाजवादी पार्टी के मैं आज कह रहा हूं मैं आज कह रहा हूं अगर संशीब चौधरी साब आपके दिल दिल में बस्ती है समाजवादी पार्टी आप जिस तरीके से क्रोध आ रहा हैं मैं देख रहा हूं आपको लेकिन फिर भी किस तरीके से डिफेंड कर रहे हैं यह बहुत बढ़िया है बहुत इंप्रेस किया आप नहीं बिल्कुल मैं यह मैं कह रहा हूं आपको खोड़ आ रहा है हर चीज आ रही है इतनी घटिया मांसिक्ता वाला एक व्यक्ति आपकी पार्टी में है उसका मैंने आपको पूरा वीडियो सुराया नाम बताया इसके बावजूत आप डिफेंड कर रहे हैं तो इसका मतलब संजीब चौदरी साहब कोई भी नेता नहीं नाम बता दिया वीडियो दिखा दिया सुंदर कांड को लेकर इतनी अभत्र इतनी अश्रील बात भारत की धर्ति के अंदर बैठ कर अगर कोई व्यक्ति कर रहा है तो इससे जादा गलत कुछ हो ही नहीं सकता अगर ऐसी राजन यह जो वीडियो मैंने अभी दिखाया और इस वीडियो पे जो मैने चर्चा की मैं आप से कह रहा हूं कि भाई ऐसे व्यक्तिओं का संज्यान लेना क्या अखिलेज जी की पार्टी के थो अखिलेश यादव ही संग्यान लेगे और कोई कारवाई नहीं होती कि ऐसे व्यक्तियों पर जो लाकू हिंदू हैं उनकी भावनाओं को इस तरीके से ठेस पहुंचाए जाएगी इसका संग्यान के अखिले इशादव लेंगे कि आप भी ले सकते हैं या नहीं या निर्वाचनायों की दिमाग में डालेंगे इस बात को जी जो भी उचित होगा वो पादरवाई की जाएगी और रही बात ये जहां तक हिंदूों की भावनाओं को आहत करने का प्रशन आप ने किया अरे समाजवादी पार्टी का चाल चरेतर चहरा तो उस दिन प्रदेश की जंता और देश के जंत सामने आ गया था जब प्रवों से जराम के निर्दोस भक्तों पर इन्होंने गोलियां चलवाएं थी नंबर दो जिसका नेता स्वें अपने पेत्रे गाउं में सेफ़ाई महोतसव की आड में हर साल जबी की सरकारों यह बारबालाओं का नगन डान्स कराने का काम करता है तहीं पूंश्ञा सकती है संजयत र्यागी साव और बताई है यह बात के संग्यान में थी कानपराली सुंदर कानडवारी पार में आप इसको आज आज आपकरवार से शिर्जनेत्रत्रत को इस से अवगत कराईगे जो भी उचित खानूनी प्रकरिया होगी उसको अमल में लाया जाएगा बहुत अच्छी बात है एक और चीज आपको बताता हूं क्योंकि अब आप कह रहे हैं कि अगर मैं आपके बात कुछ संग्यान में डालूंगा तो आप सीश नेतर तो उसको पहचाने का काम करेंगे एक और है जिनका नाम है सरिता बदौरिया जी इटावा से हैं यह कह रही है है आप ही कि पार्टी की हैं प्रत्याशी है सरिता बदौरिया नाम है इटावा से है ठीक यह कह रही है कि हमारा गल्ला ठागया हमारा नमक ठागया हमारा राशन खागया हमारा सभ कुछ खागय लेकिन आょस नमस्ते करो वोट बांगने जाओ तो बिलकुल अप्मानित कर र जरूरी है देखे ऐसा है भाई साब अगर संग्ठन के रूप में उन्होंने ऐसा किया तो बहुत गलत किया संजीव भाई तो कह नहीं पाए कि क्योंकि वो तो एक प्राइवेट लिमिटेड फार्म है समाजवादी पार्टी नहीं है चाहरे वाहां तो एक ही मालिक होता है भारतिय जन्ता पार्टी में लोगतंतर है और संघ्ठन के इस तरसे तत्काल आप इस मामले को अभी संग्यान में लाए है और संघ्ठन को इस से अवगत कराया जागा और आप देखेंगे जल्दी इनके खिलाब कुछ संब्चान इस प्टिक है लागों करोड़ी आस्पा को ठोचाने वाले संजीब चौधरी साहब संजीब चौधरी साहब संजीब चौधरी साहब लोग आपको देख रहे हैं और लोग ये भी देख रहे हैं कि आप अपने नेता को लेकर बिलकुल शांत हो गए डिफैंसे पोजिशन पर आगे मतलब आपके नेता यही कांँ करेंगे आज सुन्दर कांड जो गल्ती करेगा वो भुगतेगा बोलिये इस विधायक के किलाफ क्या करवाई करेंगे बोलिये मंच से बोलिये बोलिये विधायक के किलाफ क्या करवाई होगी ठीक है संजै साब ने तो बोल दिया मैं सिशन नेता तक पहुचाऊंगा करवाई करवाऊंगा आप बोलिये क्या करवाई होगी बोलिये आप उपर बात रखेंगे ऐसे नेता को बाहर करना चाहिए की नहीं करना चाहिए आपका नेता भरे मंद से बख्वास करेगा अश्लील बाते करेगा गलत-गलत टीका टिपड़ी करेगा इसे तरीके से यह बात accepted नहीं है किसी तरीके से और ऐसे नेता को चाहें वो किसी भी PARTY का हो यह वसपा का मैंने दो चीज़े बताई यह कौन सी राजनीती का दौर आगया है आप से बड़ी इसलिए पूछना चाहता हूं कि आप प्रेंका गांधी को लेकर पूछूंगा तो आप उसको तो डिफेंड करेंगे ही करेंगे लेकिन फिर भी क्योंकि आप इन लोगों के वारे में गलत है वो गलत ही रहेगा जब उन्हों ने अपनी पतिनी पर भी एक कुछ नो कुछ बिलकुल बिलकुल सुनने में बड़ा जीब है सुनने में बड़ा जीब लग रहा है जो सनातन धर्म के जो साथ फेरे होते हैं और उसके बाद जो पल्लूओं में गांट लगती है और यानि कि कही ना कहीं विदाय जी उन बातों को नहीं मानते दूसरी बात जहां तक महिला के सम्मान की बात है वो महिला के सम्मान भी नहीं दिख रहा इसा सुनाव का वक्त है ऐसी बाते नहीं करनी चाहिए लेकिन ऐसा हो सकता है वो मजाक में बात कर रहे हैं और वो दूसरी वह में लिया लिया है यह मजाक ऐसा मजाक इसमें ये बात कहेगा कोई आप अच्छा अभी मन्यू साहब आप बताईए आप कभी सपने में भी ऐसा मजाग करने का सोच सकते हैं दिल पर हाथ रखर बताईए काई बात बिल्कुल मना करता हूं इसी बात कभी जीवन में नहीं सोच सकता नहीं ऐसा कोई नहीं कहेगा अगर कहा है तो वह निंदनिया कहा है जो कि वीडियो वे देखा मैंने अभी गुगल पर भी देखा उन्होंने कहा है चलिए यही मेरा सवाद था कि ऐसे नेताओं पर संजे आज नीती में रहने का कोई अधिकार नहीं ये लोग सिर्फ और सिर्फ समाज के अंदर दुरगंद पैदा करते हैं और सडाने का काम करते हैं बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जोड़ने के लिए कारिकरम में और आज जो चर्चा थी वो दरसल यूपी इस तरीके की अब जुस्तर है निताओं का इस हद तक गिर चुका है कि इस तरीके की टीकाटे पड़िया भी आने लगी हैं बाकि और भी बिंदू थे जिन पर चर्चा थी लेकिन समय ने इजाज़त इतनी ही दी हैं तो यहीं पर रुखना पड़ेगा कल एक बार फिर आप